प्रहा टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें मैं है इसलामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स खबर उत्तर पर्देश के रामपुर जिले से है जहां मस्जित में अजान करने को ले कर एक भुजूर्ग में की चाकू से गला काट कर हत्या करने वाले बुजूर्ग को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिए है रामपुर के अजीम नगर छेत्र के नगलिया आकिल गाउं का ये पूरा मामला है दरसल 65 वर्षिये सगीर बेक मूल रोट से पंजाब के रहने वाले थे जो आकर नगलिया आकिल गाउं में रहते थे गाउं के ही बिलाल मस्जिद में वो अजान दिया करते थे वहीं उन्हीं के पडोस में रहने वाले 55 वर्षिये जलीस एहमद भी मस्जिद में अजान देना चाहते थे और इन दोनों के बीच में इस मसले पर काफी विवाद चल रहा था और गुरुवार की सुबह में सगीर बेग मस्जिद में पुरान पढ़ रहे थे तभी पीछे से आये जलीस एहमद ने चाहकू से सगीर पर हमला कर दिया और उनकी करदन काड़ दे इस दोरान बीच बचाव करने के लिए समसुद दीन नाम का एक युवक आगे आया मगर जलीस एहमद ने उस पर भी चाहकू से हमला कर दिया और वो भी घायर हो गया सगीर की हत्या कर जलीस भागने की कोशिस करने लगा मगर तभी गाउवालों ने उसे पकड़ लिया और उसके हाथ पर बान दी इसके बाद इस घटना की सूचना पुलिस को दे गई और मौके पर पुलिस ने जलीस को गिरफतार कर लिया और इसके पास से वो चाकू भी बरामत कर लिया गया है जिससे सगीर की इसने हत्या की थी और अब ये भी जानकारी सामने आ रही है कि ये हत्या करने वाला बेक्ति मंद बुधि का बताया जा रहा है बहरहाल पुलिस इस पूरे मामले में जाच परताल कर रही है तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाटेंग्स